विकासखंड Mainpur के ग्राम कोदोभाट के लाल सिंह और दशरथ के साथ अन्य 11 लोग हैं जिनको वन अधिकार समिति ने जिनके जमीन के पट्टा हेतु प्रस्ताव पास किया है, लेकिन आज से 10 वर्ष पहले फॉरेस्ट विभाग द्वारा हरेली सहेली योजना के अंतर्गत के तहत इनके जमीन पर वृक्षारोपण और तालाब गहरीकरण कराया गया, जिसके बाद से यह लोग खेती नहीं कर पा रहे हैं इस जमीन पर, जबकि वन अधिकार समिति और ग्राम सभा ने प्रस्ताव दे दिया है कि इनको इस जमीन का पट्टा मिलना चाहिए, लेकिन उसके बाद भी यह लोग विवश हैं अपने जमीन पर, काबिज जमीन पर खेती करने के लिए।
ओला जबरदस्ती जंगल बना दिए किसी फिर किसान मन ला हटा के जंगल लेकर के।
और देखनी जंगल वाला एकदम मोला बिन पूछे बिन जांचे लेके अब मन मन में वो ले लेके पौधा लगा दी। पौधा तो है नहीं अब, पौधा सब पूरा दिया दिमाग मारी। तो वही जमीन ला फिर खोदरा खांचा तेला बरोबर फिट करना पड़ी। तो पुराना पुराना जगह रही, वो इतना गड्ढा रही, और पहले करे रहे हम। और फिर अब छोड़ दे तो फिर वही गड्ढा नहीं होगी नाली।
पूरा बन गए रही से खेत बना डाले
पूरा बन गए रही, 12 खाड़ी 13 खाड़ी धान होते रहे। पूछो वहाँ गाँव वाला बस्ती वाला मन और पट्टा चाहिए और जमीन की जमीन चाहिए मेरे को, तब तक तो बाल बच्चन पालन करूँ भाई।
मोरो जमीन हवे में एला मोर पूर्वज के सियान मन है कमात कमात आत रहीन है, आज भी वो जमीन हवे। बाकी जंगल वाला मन है सिपेडी नाली खोद के छोड़वा दीन है। और 1992 के ये रसीद हवे, जुर्माना रसीद, ये पूर्वजी में पटे गए हैं 92 में। ओकर बाद में 4 साल तक धान बो रहे हम, तो जंगल वाला मन है ओला चरा दी और 4 बार मतलब आवेदन लगा चुके हूँ मैं, तो ओकर कुछ कार्रवाई अभी तक नहीं हुई से।
सरकार से का चाहत हो तुम्हारा?
हमला जमीन चाहिए।
विकासखंड Mainpur के एसडीएम इस जमीन से संबंधित कार्यवाही के लिए अपनी ओर से फॉरेस्ट विभाग से कर्मचारी भेजे और इसका सही निरीक्षण कर लोगों को अधिकार पत्र दिलाने में सहयोग करें। मैं ReenaRamteke, ग्राम कोदोभाट, विकासखंड Mainpur, जिला गरियाबंद, छत्तीसगढ़, India Unheard के लिए।